अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, ENGLISH MASTER की जानिब से आपका टीचर अकील अहमद आपके सामने हाजिर है। आज भी हम इंग्लिश का unit number one Beach Road Traffic Nightmare Resident Say Stop ही पढ़ेंगे सबक। इसके हमने पैराग्राफ नंबर वन और पैराग्राफ नंबर टू अपने पिछले लेक्चर में कवर कर लिया था, जिसमें हमने पढ़ के भी बताए थे दो, दोनों पैराग्राफ को, उनमें इस्तेमाल होने वाले मुश्किल वर्ड्स की मीनिंग भी बताई थी हमने आपको। हमने इसकी इंग्लिश में एक्सप्लेनेशन भी की थी हर पैराग्राफ की, और उसके साथ साथ उर्दू में भी एक्सप्लेनेशन की थी। ठीक है, आज हम पैराग्राफ नंबर थ्री की तरफ चल रहे हैं। इसी सबक का छः पैराग्राफ हैं, दो पैराग्राफ हम पिछले लेक्चर में कवर कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा तो आप हमारा पिछला लेक्चर देख लीजिएगा, तो आपको सबक बिल्कुल समझ में आ जाएगा। हमने आसानी से आसानी के साथ बताया है, बिल्कुल हर वर्ड का मतलब बताया है जो ज़रूरी समझा हमने। तो नाउ अब हम पैराग्राफ नंबर थ्री की रीडिंग करते हैं आपके सामने। But now things have changed full stop as from the last Monday full stop Hill Street can only be used by traffic travelling in the reverse direction full stop. To make matters worse full stop Park Street comma which has been has which lies between Hill Street and Beach Road comma and was open to two-way traffic comma is now limited to south southbound traffic full stop. As a result comma all south to north traffic is now squeezed into hitherto peaceful Beach Road full stop apostrophe we now have non-stop traffic from midnight to midnight comma apostrophe said one angry resident of the old people's home full stop full stop apostrophe to get across to the park or the clinic now comma we need a pair of wings mark of explanation and apostrophe. ये मैंने आपके सामने पढ़ के बताया है, रीडिंग करिए। इसका मैं आपको पहले ट्रांसलेशन करूंगा, फिर इसके इसमें जो इस्तेमाल होने वाले डिफ़िकल्ट वर्ड हैं उनका मतलब बताऊंगा, फिर इसकी एक्सप्लेनेशन करूंगा अपने अल्फाज में इंग्लिश में, और फिर जो एक्सप्लेनेशन अपने अल्फाज में इंग्लिश में करूंगा वही एक्सप्लेनेशन उर्दू में भी करूंगा, ताकि आपको आसानी से ये टॉपिक समझ में आ जाए।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब हम चलते हैं इसकी ट्रांसलेशन की तरफ। हमने शुरू किया था यहाँ बट नाउ, लेकिन अब हालात बदल चुके हैं। पिछले पीर से हिल स्ट्रीट को सिर्फ उल्टी सिम्त में सफ़र करने वाली ट्रैफिक के ज़रिए ही इस्तेमाल किया जा सकता है। मामलात को मज़ीद ख़राब करने के लिए पार्क स्ट्रीट, जो हिल स्ट्रीट और बीच रोड के दरमियान है और दो तरफ़ा रास्ते के लिए खुली थी, ट्रैफिक अब सिर्फ जनूब की तरफ जाने वाली ट्रैफिक तक महदूद है। इसके नतीजे में तमाम जनूब से शुमाल की ट्रैफिक अब तक पुरअमन बीच रोड पर निचोड़ी गई है। हमारे पास अब आधी रात से आधी रात तक नॉन स्टॉप ट्रैफिक है। पुराने लोगों के घर के एक नाराज़ रिहायशी ने कहा, अब पार्क या क्लिनिक तक जाने के लिए हमें परों यानी विंग्स की एक जोड़ी की ज़रूरत है। ये इसकी ट्रांसलेशन है जो उन्होंने आखिर में वर्ड इस्तेमाल किया था, विंग्स की, पेयर ऑफ विंग्स, यानी एक परों के एक जो ए, एक जोड़ी की ज़रूरत है। Need, we need a pair of जोड़ी। ठीक है, इस, अब इसमें इस्तेमाल होने वाले जो वर्ड हैं वो उनका मैं मतलब बताऊँ। इसमें इस्तेमाल हुआ है एक वर्ड हुआ है रिवर्स डायरेक्शन। इसमें क्या इस्तेमाल हुआ है? ये इस्तेमाल हुआ है रिवर्स डायरेक्शन। इसका मतलब है द अपोजिट डायरेक्शन, उल्टी सिम्त। फिर एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है लिमिटेड टू, लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है लिमिटेड टू। इसके मतलब होते हैं रिस्ट्रिक्टेड टू, यानी restricted, R E I S T R I C T E D, restricted T O to. एक वर्ड इस्तेमाल है साउथ बाउंड। कौन सा वर्ड इस्तेमाल हुआ है? साउथ बाउंड। ये आपको नजर आ रहा होगा ट्रैफिक, साउथ बाउंड ट्रैफिक। इसका मतलब है traffic going in the direction of the south. ठीक है, फिर एक वर्ड है स्क्वीज्ड, ये लफ्ज़ नज़र आ रहा है स्क्वीज इनटू का लफ्ज़, स्क्वीज इनटू, जिसका मतलब है force into, F O R C E D, forced, I N T O into. फिर एक लाया नॉन स्टॉप ट्रैफिक, एक इसमें वर्ड इस्तेमाल हुआ है नॉन स्टॉप ट्रैफिक। ट्रैफिक मैंने अभी पढ़ रहा था तो मुझे नज़र आया था, अभी आप देखिएगा इसको, नॉन स्टॉप ट्रैफिक, जिसका मैं मतलब बता देता हूँ, कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ ट्रैफिक, यानी लगातार ट्रैफिक चल रही है, बीच में कोई उसका गैप नहीं आ रहा, कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ ट्रैफिक जिसको बोलते हैं नॉन स्टॉप ट्रैफिक। एक आया हीदर टू, पीसफुल, हिदर टू पीसफुल। अब मैं इसमें तलाश करूँगा वर्ड को तो टाइम लगेगा, इसलिए इसमें आप देख लीजिएगा। हीदर, हीदर टू पीसफुल, इसका मतलब होता है हीदर टू पीसफुल का मतलब होता है previously calm or quiet. Quiet माने बिल्कुल खामोशी थी, काम के माने भी खामोशी होती है और quiet Q U I E T quiet, यानी नए सिस्टम से पहले जो पुराना सिस्टम था वो बड़ा खामोशी वाला सिस्टम था, उसमें ट्रैफिक जो चलती थी बड़े खामोश होती थी, लेकिन नए सिस्टम में बहुत शोर शराबा आ गया, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो गई है। एक वर्ड आया एंग्री रेजिडेंट, इसमें कहीं आया था एंग्री रेजिडेंट, आप देख लीजिएगा। ये रहा set one angry resident, one angry resident, जिसके मानी है a resident who is upset और irritated, I double R I T A T D, irritated. एक वर्ड आया था old people's home, old people's home, ये रहा, नजर आ रहा है आपको ओल्ड पीपल्स होम। इसका मतलब है a place where elderly people live and receive care, ठीक है। और एक वर्ड आया था इसके अंदर गेट अक्रॉस टू, जिसके माने होते हैं रीच और गो टू। और एक आया था क्लिनिक, क्लिनिक का मतलब होता है a medical facility where people can receive treatment और एडवाइस। तो स्टूडेंट्स ये हमने इसकी मुश्किल वर्ड भी बता दी। अब हम इसकी एक्सप्लेनेशन करते हैं पैराग्राफ नंबर थ्री जो अभी हमने पढ़ा था, जिसकी उर्दू ट्रांसलेशन बताई, उसमें इस्तेमाल होने वाले मुश्किल वर्ड भी बताए थे। अब हम इसकी इंग्लिश में एक्सप्लेनेशन कर देते हैं। जो मैं एक्सप्लेनेशन करने जा रहा हूँ, इम्तिहान में ये पैराग्राफ ऐसे आते हैं, सीन पैराग्राफ, तो उस, उसी तरीके से जिस तरह मैं आपको लिख रहा हूँ इस पैराग्राफ की एक्सप्लेनेशन बोल रहा हूँ, आप इसको सुन लीजिएगा अच्छी तरीके से, ठीक है। इम्तिहान में उसी तरीके से लिखी जाती है। इस पैराग्राफ को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्या कहता है पैराग्राफ, इंग्लिश में पहले करूँगा फिर बाद में उर्दू में करूँगा आपकी आसानी के लिए। This paragraph is about a change in the flow of traffic on Hill Street and Park Street. Before last Monday, Hill Street was open to traffic going in any direction. However, since last Monday, Hill Street can only be used by traffic going in the opposite direction. Park Street, which was previously open to two-way traffic, is now limited to southbound traffic only. As a result, all north to south traffic is now diverted onto Beach Road, which was previously a quiet road. One resident of an old people's home said that there is There is now non stop traffic from midnight to midnight, making it difficult to get to the park or clinic. तो स्टूडेंट्स, ये तो मैंने आपको इस पैराग्राफ नंबर थ्री की जो मैंने पढ़ के बताया था, इसकी उर्दू भी बताई थी, मैंने इसको अपने अल्फाज में एक्सप्लेन किया है। जो मैंने अभी एक्सप्लेनेशन दी है वो मैं आपको उर्दू में भी दे देता हूँ। तो मैं ये paragraph number three Hill Street और पार्क स्ट्रीट पर ट्रैफिक के बहाव में तब्दीली के बारे में है। गुज़िश्ता पीर से पहले हिल स्ट्रीट किसी भी सिमत जाने वाली ट्रैफिक के लिए खुली थी, ताहम गुज़िश्ता पीर से हिल स्ट्रीट को सिर्फ मुख्तलिफ सिमत जाने वाली ट्रैफिक के ज़रिए इस्तेमाल किया जा सकता है। पार्क स्ट्रीट जो पहले दो तरफा ट्रैफिक के लिए खुली थी, अब सिर्फ जनूब की तरफ जाने वाली ट्रैफिक तक महदूद है। नतीजे के तौर पर तमाम शुमाल से जनूब की ट्रैफिक अब बीच रोड की तरफ मोड़ दी गई है, जो पहले एक पुरसकून सड़क थी। ओल्ड पीपल्स होम के एक रिहायशी ने बताया कि अब आधी रात से आधी रात तक नॉन स्टॉप ट्रैफिक रहती है, जिसकी वजह से पार्क या क्लिनिक तक जाना मुश्किल हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, ये हमने पैराग्राफ नंबर थ्री पढ़ दिया है, पढ़ पढ़ के सुनाया आपको पहले, फिर इसकी हमने ट्रांसलेशन करी उर्दू में, फिर इसमें इस्तेमाल होने वाले डिफ़िकल्ट अल्फाज के मतलब बताए हमने, फिर इसकी पूरे पैराग्राफ को अपने अल्फाजों में एक्सप्लेन किया इंग्लिश में, फिर उसी को हमने उर्दू में भी एक्सप्लेन किया है। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, क्योंकि अगर हम बड़ा ज़्यादा अगले पैराग्राफ की तरफ भी जाएंगे तो ये बहुत बड़ा लेक्चर हो जाएगा, हम इसको बड़ा नहीं करना चाहते। ये हमारे तीन पैराग्राफ हो गए हैं और तीन पैराग्राफ इस यूनिट के और बाकी हैं जो हम नेक्स्ट अपने लेक्चर में कवर करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको समझा समझ में आया होगा। आप दो तीन मरतबा इसको बार बार सुने, आपको बिल्कुल बात क्लियर हो जाएगी, समझ में आ जाएगी। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान अल्फाज के अंदर ही बयान किया है। तो स्टूडेंट, अगर आपको हमारे लेक्चर अच्छे लग रहे हैं तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आगे दूसरे स्टूडेंट्स को भी शेयर करें ताकि उनको भी कुछ फ़ायदा हासिल हो। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, शुक्रिया।